Hi everyone, my name is shivansh bhasin and welcome back to this channel. तो स्टार्ट करते हैं, आज की एक्सपायरी अच्छी गई है। अब नेक्स्ट वीक से सेवनटीन्थ ऑफ मार्च की एक्सपायरी में कैसे ट्रेड लेना है, कैसे सेटअप्स बनाने हैं, सारी बातें करने वाले हैं। और एक बार ओपन इंटरेस्ट के डाटा की तरफ चलेंगे और कुछ स्ट्राइक प्राइसेस हैं जिसका कॉम्बिनेशन मैं आपको दिखाना चाहता हूं, उसके बेसिस पे भी अपने डिसीजंस अगले हफ्ते के लिए बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। चलते हैं, सबसे पहला स्टॉक जो हमारी लिस्ट में है that is Bank of Baroda. हमने देख लिया कि मार्केट्स दो से तीन दिन तक लगातार ऊपर गई है, आज भी पॉजिटिव क्लोज करी है which is a very good sign. Election के रिजल्ट आ चुके हैं, पॉजिटिव आउटकम हमें देखने को मिला है। क्रूड ऑयल नीचे गिरना स्टार्ट हो गया which is a good sign. इसके अलावा यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने भी कह दिया वो नाटो नहीं ज्वाइन करना चाहती है। अगर वो डिसीजन वो फाइनल कर लेती है तो डेफिनेटली वहां पर भी अनसर्टेनिटी खत्म हो जाएगी और शायद हमारी मार्केट भी स्टेबलाइज हो सकती है। एंड बहुत सारे जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स थे वो लोग भी डेट स्कीम से जाके अब दोबारा इक्विटी मार्केट में एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं बिकॉज उन्हें लग रहा है कि अब अनसर्टेनिटी खत्म हो रही है which is a good sign. So अब मार्केट स्टेबल हो जाएगी। इंडिया विक्स 25 पे है, जैसे ही 25 से नीचे जाएगा इंडिया विक्स, मार्केट वॉलेटिलिटी कम हो जाएगी एंड मार्केट स्टेबलाइज हो जाएगी। तो आई थिंक बैंकिंग सेक्टर में ऐसे दो से तीन स्टॉक्स हैं जिसमें हम ट्रेड कर सकते हैं, और भी सेक्टर्स के हैं तो लेट मी शो यू। सबसे पहला है Bank of Baroda. Bank of Baroda का मैंने वीकली टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड अगर आप यहाँ पर चेक करेंगे तो ऑलमोस्ट 2009 से ये इस लेवल के ऊपर गया था। 2009 पे इसने ब्रेकआउट दिया था हंड्रेड रुपीज के लेवल को, उसके बाद ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये 230 तक गया था। एंड अगर आप मान के चलो तो 10 साल तक, लगातार 10 साल तक ये इसी के ऊपर था। बट फाइनली इसने क्या करा, एक ब्रेकडाउन दिया, रिटेस्ट करा और एक बहुत बड़ा फॉल आया। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप मान के चलो 70% तक का एक ड्रॉप डाउन हमें देखने को मिला था। After that it created a very good head and shoulder pattern from past 2 years और उसके बाद finally it gave a very good breakout. Breakout देने के बाद अगर आप देखोगे it came for a retest और अब ये दोबारा ऊपर जा रहा है। प्लस अगर आप चेक करोगे, अगर मैं बॉटम और टॉप लेता हूं तो आप यहाँ क्लियरली देख सकते हो एग्जैक्टली 61% पे इसने हॉल्ट करा and it's continuously making higher highs and higher lows. तो आई थिंक ये बहुत अच्छा टाइम है, 100 रुपए में ये पर्टिकुलर स्टॉक मिल रहा है एंड वैल्यूएशंस भी इसकी सही है, तो आई थिंक हम इस पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। Valuations in terms of technical analysis, not in fundamental analysis, ये याद रखना, ठीक है। तो आई थिंक ये सस्ता मिल रहा है अभी टेक्निकल्स के भाव में और हम इसे बहुत इजीली उठा सकते हैं, लॉन्ग टर्म के पर्पस के लिए भी इसे हम रख सकते हैं। बट मेरे को लगता है अगर ये 102 रुपये के ऊपर सस्टेन करता है तो एक अच्छी मोमेंटम ये दे सकता है। मैं मान के चल रहा हूँ 108 से लेके 112 रुपये तक ये विद इन अ डे और टू हमें प्रोवाइड करवा सकता है। तो कीप एन वॉच, इसको वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करो और इस पर नजर जरूर रखना। बात करते हैं अपने दूसरे स्टॉक की।
Our second stock is Jindal steel. ये अभी मैंने थोड़े टाइम पहले जब वीडियोस बनाना स्टार्ट करा था, दो तीन दिन पहले, तो भी मैंने ये स्टॉक आपको रिकमेंड करा था कि बाय कर सकते हैं, ब्रेकआउट होने वाला है। आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 2012 में ये इसके लिए एक मेजर रेजिस्टेंस था 475 रुपीस का, और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वहां से हम देख सकते हैं कि 53 रुपीस तक आ गया, तो ऑलमोस्ट 80% की फॉल इसने करी थी। आफ्टर that हल्के हल्के इसने रिकवर करा, it created a bullish flag and pole pattern and finally इसने जाके एक ब्रेकआउट दिया on a weekly time frame. अगर कल भी ये इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है तो एक डेफिनेटली बड़ी मोमेंटम इसके अंदर स्टार्ट हो सकती है और ये फाइनली इस मेजर लेवल का ब्रेकआउट दे सकता है एंड हम हायर लेवल जो प्रीवियस हाइस थे उनको भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो स्टॉक में ज़रूर अपना नज़र रखेगा, इसको वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करेगा और ये हम लोगों ने ऑलरेडी आपको ब्रेकआउट देने से पहले भी सजेस्ट कर दिया था, तो आप इसे ऐड ज़रूर कर सकते हैं। बात करते हैं अपने थर्ड स्टॉक की। सो गाइस, हमारा लास्ट स्टॉक है वेदांता। वेदांता पे टेक्निकल वाइज कुछ ज़्यादा बढ़िया पैटर्न्स नहीं बन रहे, बट, uh, इसने राजस्थान के अंदर ऑयल को डिस्कवर करा और I think ये बड़ी न्यूज़ है अभी के टाइम पे, तो I think इस पे हम एक ट्रेड लेकर चल सकते हैं। I think इस स्टॉक इन न्यूज़ बन सकता है, तो इस पे एक छोटा सा ट्रेड ले सकते हैं विद मिनिमल क्वांटिटी। तो लेट मी शो यू अभी चल क्या रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये इसके लिए एक मेजर रेजिस्टेंस था, यहाँ पर कभी भी इसके ऊपर नहीं जा पाता था एंड ऑलमोस्ट इस बात को तीन महीने से ऑलमोस्ट पाँच महीने हो चुके हैं। Finally it gave a very good breakout, but ऊपर भी ये नहीं सिस्टमेटिक बैठ पाया बिकॉज हम लोग हमेशा ब्लैक कलर की या बियरिश कैंडल्स ही देखते थे। बट फाइनली दोबारा नीचे गया एंड नीचे जाने के बाद अगर मैं बेस से टॉप तक बनाता हूँ तो एग्जैक्टली फिफ्टी परसेंट पे हॉल्ट करा, अभी ऊपर जा रहा है। अगर बाई चांस इसके अंदर कल एक छोटा सा गैप अप भी देखने को मिलता है तो भी एक बाइंग आ सकती है, या अगर ऊपर ही जाने की भी कोशिश करता है तो एक बाइंग आ सकती है और यहाँ पर ऑलमोस्ट हम लोग दस से बारह रुपए के टारगेट्स एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं। तो वेदांता है हमारा third stock as in stock in news. अब बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की। ओके, सो निफ्टी का चार्ट हमने ओपन कर लिया। अब एग्जैक्टली हुआ क्या है सबसे पहले उसको स्टडी करते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ चेक करोगे तो हम लोगों ने ये जोन बनाया था, इसके ऊपर क्लोजिंग दी थी और आज एक बहुत बड़ा गैप अप देखने को मिला। अगर आप चेक करोगे तो ये मल्टीपल रेजिस्टेंस आप देख रहे हो, यहाँ पे मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस करे, एग्जैक्टली इसी लेवल पे ओपन हुआ एंड वहीं से डायरेक्टली नीचे गया। दूसरी बात, अगर आप इस लेवल को चेक करोगे तो यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस थे, वो सपोर्ट बना, आफ्टर दैट वो रेजिस्टेंस एंड अगेन सपोर्ट। तो आई थिंक ये क्रूशियल लेवल था जहां से वो बाउंस करा। इसके बाद जब फाइनली इसने इसका ब्रेकडाउन दिया, इस लेवल पर रिजेक्शन लिया और अब दोबारा इस लेवल पे आ रहा है। आई थिंक अगर हम एक चीज मान के चलें तो on a closer time frame, on a lower time frame, ये एक हायर राइज हायर लोज की फॉर्मेशन स्टार्ट कर सकता है। बट अगर मैं स्ट्रक्चर देखूं चार्ट के बेसिस पे तो मुझे बैंक निफ्टी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, और अगर मैं सिर्फ ओपन इंटरेस्ट के बेसिस पे देखूं तो मुझे निफ्टी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, ठीक है। निफ्टी का एक क्रूशियल लेवल है सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज का, अगर उस पर सस्टेन कर लेता है तो एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है। और थर्टी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड जो लेवल है बैंक निफ्टी का, अगर उसके ऊपर सस्टेन कर लेता है एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है। सो निफ्टी के अंदर ना देखिए, अभी के टाइम पे तो कुछ ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं लग रही है, बट I am expecting कि कल भी शायद एक गैप अप देखने को मिल सकता है और वहां पर फिर शायद एक ट्रेंड बन सकता है। दूसरी चीज, अगर कल एक गैप डाउन भी आता है या फिर कल एक ट्रेंड डाउन ट्रेंड ही रहता है शॉर्ट मत करिएगा, लॉन्ग करने का वेट करेगा। मुझे लगता है अब स्टेबिलिटी खत्म हो रही है तो हमें बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी लेकर चलनी है। So this is our bottom, this is our top. I think ये एक क्रूशियल लेवल है जिस लेवल पे अगर आता है इस लेवल के आसपास तो हम लोग एक बार दोबारा बाइंग के मौके सिलेक्ट कर सकते हैं ऑन निफ्टी। अब एक बार चलते हैं बैंक निफ्टी के अंदर। तो हम लोगों ने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर दिया ना 15 मिनट्स टाइम फ्रेम। हुआ क्या था जब हम लोगों ने लास्ट डिस्कशन करी थी कि एक रेंज है, फाइनली रेंज का ब्रेकआउट दिया, बट ये एक स्ट्रॉन्ग हर्डल है जो बार बार फेस कर सकता है। बट फाइनली एक गैप अप ओपनिंग हुई, गैप अप ओपनिंग होने के बाद ये एक ट्रेंड लाइन है जो कि एक मेजर रेजिस्टेंस ले रही थी, ठीक है। फाइनली इसको हम हटा देते हैं। फाइनली इसका इसने रिजेक्शन फेस करा, ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद अब देखिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो सबको पता होनी चाहिए। अगर एक बड़े बड़े गैप अप्स होते हैं ना, बड़े बड़े गैप अप्स होते हैं और मार्केट अचानक ऊपर चली जाती है, तो जितने लोगों ने भी ना नीचे से बाइंग करके रखी होगी और अब उन्हें प्रॉफिट बुकिंग करनी होगी, बिकॉज आज एक्सपायरी भी है, बहुत लोग प्रॉफिट बुकिंग करके निकलेंगे भी। So let me take you to a three minutes time frame. On a three minutes time frame हुआ क्या एक्चुअल में, अगर आप चेक करोगे एक गैप अप आया, थोड़ा सा रिजेक्शन फेस करा यहाँ पर और लोगों ने नए लोगों ने एंटर करा और एक स्ट्रेट अप मूव आई। स्ट्रेट अप मूव आने के बाद बहुत टाइम तक ये कंसोलिडेट करते रहा, फाइनली ब्रेकडाउन, रीटेस्ट और एक बड़ा ब्रेकडाउन। तो हम लोगों ने ऑलरेडी अराउंड इस लेवल पे यहाँ पे एक शॉर्ट ट्रेड ले लिया था। एंड आफ्टर दैट हमने बात करी थी कि जब ये 35,150 ब्रेक होगा तो हम 35,400 की put option sorry call option को शॉर्ट कर सकते हैं। एंड अगर हम शॉर्ट करते तो ऑलमोस्ट जीरो तो हो ही गया था, but I think trade was very good. इसके अलावा let me take you on a one hour time frame. So on a one hour time frame एक बहुत बड़ी अपमूव आई है। आफ्टर दैट अपने प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर भी गया है, which is a good sign. And I think अब ये जो नीचे आ रहा है, अब यहाँ पर बेस लेके भी ऊपर जा सकता है। और अगर बाई चांस डिप आती है, देखिए सबसे पहला जो मेरे लिए लेवल है वो आज का लो होगा। आज का लो है दैट इज अराउंड 34,230 का। तो अगर कल आज का लो ब्रेक होता है तो हमारे लिए सिनेरियो अलग बदल जाएगा, बट अगर आज का लो ब्रेक नहीं होता तो डेफिनेटली एक बड़ी मोमेंटम दोबारा आ सकती है, जो पूरा फॉल आया है दोबारा फॉल रिकवर हो सकता है। दूसरी चीज, दोबारा मैं फिबोनाची बनाना चाहूंगा बॉटम टू टॉप, और ये जो लेवल है, let me show you this level, ये वाला जो लेवल है ये लेवल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस रेंज के अंदर आता है 50 और 61% के बीच में, और अगर यहां से ऊपर जाता है तो भी हमारे लिए एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है with a very good risk to reward ratio. तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो अगर कल इसके ऊपर निकलता है 35,600 के ऊपर तो एक बाइंग मोमेंटम बन सकता है after seeing the price action, और अगर ये डिप आती है तो डिप के लिए वेट करेंगे और वहां पर रिवर्सल आता है देन वील एंटर। ठीक है, शॉर्ट ट्रेड इसलिए हम लोगों ने आज लिया था बिकॉज मार्केट दो से तीन बार गैप अप ऊपर खुली थी और आज तो 1300 पॉइंट ऊपर खुली थी, which is not a good sign. अगर 1300 पॉइंट ऊपर खुलेगी तो भाई रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो का भी तो ध्यान रखो, इतना ऊपर कौन बाय करना प्रेफर करेगा। बट आफ्टर अ डिप एक बाइंग आई, बट ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिला एंड आफ्टर दैट एक फॉल आई। ठीक है, So this is the data. एक बार ओपन इंटरेस्ट की तरफ चलते हैं। देखिए ओपन इंटरेस्ट पे कुछ मिलेगा नहीं बिकॉज आज ही एक्सपायरी की एंड हुई है तो उस पर कुछ डाटा नहीं है, बट ऑन स्ट्राइक प्राइस पे आपको कुछ मैं दिखाना चाहूंगा, ठीक है, थोड़ा आइडिया मिल जाएगा हमें। चलते हैं। ओके, सो मैंने सेंसिबल ओपन करा हुआ है और ये मल्टी स्ट्राइक प्राइस मैंने ओपन करा हुआ है। अब सबसे पहले ना अभी हमारी जो क्लोजिंग है that is around thirty sixteen thousand six hundred की। एक बार चेक करते हैं क्या ये सेवनटीन थाउजेंड तक जा पाएगा, ठीक है। सेवनटीन थाउजेंड से कितना दूर है, ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड रुपीज, और फोर हंड्रेड नीचे अगर मैं लेकर चलूँ सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का, ठीक है, तो let me add sixteen thousand two hundred also. Where is sixteen thousand two hundred, which is this, ठीक है। तो सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड मैं ऐड कर लेता हूँ call sorry not call option, I will use put option, ठीक है। तो just give me a second. तो सबसे पहले हम लोग सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का ही देख लेते हैं। ये this is our sixteen thousand six hundred call and put. तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो पुट का जो ओपन इंटरेस्ट है वो ऑलमोस्ट है सेवन वन फाइव के एंड कॉल का है नाइन फिफ्टी एट के। तो आई थिंक लगभग सिमिलर है, ज्यादा मेजर डिफरेंस बिल्कुल भी नहीं है। एक स्ट्राइक प्राइस नीचे चलते हैं, क्या सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे एक सपोर्ट है? Let's check. तो यस डेफिनेटली सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे एक सपोर्ट है। जो ग्रीन कलर की लाइन आप देख रहे हैं that is sixteen thousand five hundred put, और सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की कॉल रेड लाइन पे है। तो अगर पुट ऊपर होती है तो मतलब पुट राइटिंग की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम ऑप्शंस बाइंग की नहीं ऑप्शन राइटिंग की बात कर रहे हैं, सेलिंग की बात कर रहे हैं, तो विच इज अ रिवर्सल। तो अगर पुट ऊपर है which is a good sign for us. तो यहाँ पर हम मान के चले तो more than million open interest इसके अंदर एक्यूमुलेट है और बिलो मिलियन इसके अंदर है। तो आई थिंक फिर सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन सकता है। इसके अलावा लास्ट एक बार और चेक कर लेते हैं सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का, ठीक है। तो ना सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड तो ऑलमोस्ट डबल का डिफरेंस है, डबल से भी ऊपर का डिफरेंस है, और यहां पर एक इंटरसेक्शन आ चुका है which is a good sign, ठीक है। अब हमने अभी तक क्या देखा कि नीचे बेस पे पुट राइटर्स एक्टिव होना स्टार्ट हो गया। अब भी हम लास्ट वाली एक्सपायरी में क्या देख रहे थे कि पुट राइटर्स एक्टिव ही नहीं हो रहे थे, कॉल राइटर्स ही सबसे ज्यादा एक्टिव थे और मेजर मेजर गैप थे लाइंस के बीच में, बट अभी ऐसा नहीं हो रहा, ठीक है। एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं सिक्सटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का, not sixteen thousand seven hundred, let's take seventeen thousand. So seventeen thousand में एक तो बहुत बहुत बड़ा ही रिजेक्शन है, बहुत बड़ा डिफरेंस है, तो मतलब सेवनटीन थाउजेंड जाने की उम्मीद अभी कम लग रही है। क्या सिक्सटीन थाउजेंड जाने की उम्मीद लग रही है? Let's check. नहीं, सिक्सटीन थाउजेंड में तो उल्टा आप देख सकते हैं कि सिक्सटीन थाउजेंड के पुट राइटर्स में दो मिलियन एक्टिव है और यहां पर टू पॉइंट फोर नाइन के एक्टिव है। और अगर हम लोग सेवनटीन थाउजेंड का देखें तो सेवनटीन थाउजेंड में तो एक ही मिलियन एक्टिव है। Let me show you, See this, no 17,000 में भी एक्टिव है, ठीक है। तो आई थिंक दोनों के बीच में मेजर डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है। बट हमें एक चीज पता चल गई है कि 16,600 एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, अगर वो ब्रेक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक छोटी सी हर्डल है ना, आप देखो एक छोटी सी हर्डल है, not sorry, this is the level, या एक छोटी सी हर्डल है इसके बीच में, अगर ये इंटरसेक्ट कर जाती है तो एक बड़ी मोमेंटम हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आज के दिन क्या हुआ था, आज के दिन जब हम लोगों ने 35,200 पे बोला था कि अब आप शॉर्ट करने का समय आ गया, 35,350 पे ऑलरेडी बोला था हमने कि आप शॉर्ट कर सकते हैं। उसका रीजन यही था कि 35,250 पे 200 के कॉल और पुट पे इंटरसेक्शन हुआ था, जहां पे पुट राइटर कॉल राइटर ऊपर निकल गया था और पुट राइटर नीचे रह गया था, यानी कि फॉल की एक्सपेक्टेशन थी और वो एग्जैक्टली पूरा हुआ था बैंक निफ्टी में जो हम लोगों ने अभी चेक करा था। एग्जैक्टली अगर यहाँ पर एक इंटरसेक्शन आता है, बट आप देख सकते हैं कि पुट राइटर्स ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं, which is a very good sign. तो आई थिंक यहाँ पर हम लोग एक इंटरसेक्शन देख सकते हैं। तो let's focus on buy on dip strategy, otherwise एक गैप अप स्ट्रैटेजी, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो please do like this video, subscribe to our channel and मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल Delta Exchange पे मैं लाइव आने वाला हूँ, फ्यूचर एंड ऑप्शंस पे मैं लाइव आने वाला हूँ क्रिप्टो करेंसीज के, तो कल तैयार रहिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी है, टेलीग्राम पे भी लिंक है, एंड वहां पर जाके आप सबसे पहले अकाउंट ओपन करवाइए, फिर साथ में ट्रेड करते हैं future and options in crypto currency. Have a very good day guys, bye bye.